नमस्कार, City Post live में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं कंचन और आप बात करते हैं उपेन्द्र कुशवाहा की। रालोसपा सुप्रीमो उपेन्द्र कुशवाहा सीटों के बंटवारे को लेकर कभी नरम तो कभी गर्म हो रहे हैं। आज उन्होंने ट्वीट कर बिहार में एनडीए के बीच सीट शेयरिंग को लेकर बीजेपी से गुहार लगाई है। पार्टी के ट्विटर हैंडल पर आए इस बीजेपी को मेंशन करते हुए लिखा गया है कि बीजेपी फॉर इंडिया को रालोसपा का अंतिम पैगाम, दो न्याय अगर तो ज्यादा दो, पर इसमें यदि बाधा हो तो दे दो केवल हमारा सम्मान, रखो अपनी धरती तमाम। यह ट्वीट इस बात की तरफ इशारा करता है कि उपेन्द्र कुशवाहा का महागठबंधन से अभी तक कोई डील नहीं हो सका है। अभी तक वो एनडीए को छोड़ने का फैसला नहीं ले पाए हैं, लेकिन अपनी तरफ से ज्यादा से ज्यादा सीट लेने के लिए वो इस बार कोई कसर नहीं छोड़ना चाहते। City Post live आपको पहले ही बता चुका है कि 4-5 दिसंबर को वाल्मीकिनगर में होने वाली राष्ट्रीय लोक समता पार्टी की बैठक के बाद भी कुशवाहा एनडीए को छोड़ने का फैसला नहीं ले पाएंगे। यह दिगर बात है कि इस ट्वीट से पहले कुशवाहा ने मुंगेर में कहा था कि वो अपमान के साथ एनडीए में नहीं बने रह सकते, लेकिन साथ ही उन्होंने यह विश्वास भी जताया था कि अगर प्रधानमंत्री ने हस्तक्षेप किया तो उनके साथ न्याय हो सकता है। जाहिर है कुशवाहा अभी भी पीएम मोदी से उम्मीद लगाए हुए हैं। वैसे उपेन्द्र कुशवाहा 30 नवंबर तक सीट फाइनल करने का आखिरी डेडलाइन बीजेपी को दे चुके हैं, लेकिन 20 नवंबर को बीजेपी के बिहार प्रभारी भूपेंद्र यादव ने यह कहकर कि भूपेंद्र कुशवाहा का उन्हें या उनकी पार्टी को कोई अल्टीमेटम नहीं मिला है, जाहिर कर दिया कि बीजेपी भी जानती है कि एनडीए छोड़ने का फैसला उपेन्द्र कुशवाहा के लिए आसान काम नहीं है। City Post live की खबर में फिलहाल इतना ही। ज्यादा जानकारी के लिए लॉगिन कीजिए City Post live dot com. बस एक क्लिक में सभी खबरें।